नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके परिचित अपना मित्र पंडित द्रोणाचार्य शास्त्री। आज मैं आपको ये सिद्ध कर दूंगा, ये साबित करके आपको मैं बता दूंगा इस चार्ट के माध्यम से कि किस प्रकार से डॉक्टर के मेडिसिन, जो एलोपैथिक मेडिसिन है, उसको खाने के बाद आपका कभी भी जीवन में डायबिटीज़ लेवल कभी कंट्रोल में नहीं आता। रेगुलर मेडिसिन खाते रहना पड़ेगा और मेडिसिन खाते हुए भी आप रोग के उस गर्त से कभी बाहर नहीं आएंगे, बल्कि आप डूबते जाएंगे। तो इसका मुख्य कारण क्या है और इस सिद्धांत को डॉक्टर भला क्यों समझ नहीं पा रहे, तो आप जरा इस चीज़ को खुद समझ लो, आपको पता चल जाएगा। देखो, इंसान आहार, विहार, भय और मैथुन, ये इन चार व्यवहारों से उनको डायबिटीज बढ़ने का संभावना होता है। गलत आहार से, गलत विहार से, विशेष करके आजकल भय यानी स्ट्रेस से, टेंशन से लोगों को डायबिटीज ज़्यादा पनप रहा है। और असमय हुए मैथुन, अधिक सेक्सुअल इच्छाओं को शरीर में रखना, मन में रखना, अधिक मैथुन करना, ये कुछ व्यवहार है जिससे इंसान के शरीर में कफ बढ़ता है। दोस्तों, जब कफ बढ़ता है तो अग्निमांद्य यानी आपके जो जठर अग्नि है वो थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता है, शरीर में खाना न पचने की शिकायत होने लगता है। जब खाना नहीं पचता, आपकी जो डाइजेस्ट सिस्टम जब कमज़ोर हो जाएगा कफ बढ़ने से, तो क्या होगा, धीरे धीरे अपच अवस्था में आपका जो शरीर जो आता है वो खाए हुए अन्न को, रसों को सही तरीका से पचाने का काम नहीं करता। जो अपक्व अवस्था में जो अपक रस जिसे हम आम बोलते हैं, वो हमारे शरीर के अंदर धीरे धीरे रक्त रस, मज्जा आदि सप्त धातुओं में वो जाकर के सम्मिलित हो जाता है, मिल जाता है। बस यहीं से आप रोग के पहले, दूसरे, तीसरे श्रेणी से होते हुए आगे की ओर बढ़ते जाएंगे। अब जरा इसको हम डायबिटीज की ओर जाएंगे। जब जठराग्नि होगा, जब कफ बढ़ेगा तो शरीर में मोटापा बढ़ना शुरू होगा। जितने भी मोटापे के जो रोगी हैं वो सारे कफ प्रकृति वाले रोगी है, कफ प्रधान रोग है। दोस्तों, जब कफ बढ़ता है तो शरीर में वसा बढ़ जाता है, जिससे बीटा सेल जिसके अंदर पेनक्रियाज रहता है और उसी पेनक्रियाज से दोस्तों इंसुलिन निकलता है। तो वो जो बीटा सेल है वहां पर वसा जम जाने के वजह से पेनक्रियाज से इंसुलिन इंक्रीज नहीं होता। समझ में आया? तो फलस्वरूप जब इंसुलिन नहीं होगा तो ब्लड से, जो ब्लड है वहां से शुगर को उठाने वाला जो इंसुलिन, वही जब इंक्रीज नहीं हो पा रहा है, क्यों? उसका मुख्य कारण क्या है? यह जो बीटा सेल है यहाँ पर कफ यानी वसा जमते जा रहा है, वहां कुछ मैल ऊपर ढक गया। तो डॉक्टर बोलते हैं आपका इंसुलिन खराब हो गया, पेनक्रियाज खराब हो गया। अरे भाई, खराब कुछ नहीं हुआ, वो ढक गया कफ बढ़ने से।
अब देखो इससे आगे भयानक स्थिति ये धीरे धीरे, हालांकि एक दिन में, दो दिन में, दस दिन में, एक महीने, दो महीने में होने वाली स्थिति में ये नहीं है। ये धीरे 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 आप चूंकि ये ऊपर के चार व्यवहार में भी व्यवहार आप रेगुलर गलत कर रहे हो और इस धीरे धीरे आपके शरीर में ये सब गलतियां होते आता है। तो फलस्वरूप क्या होगा, जब वसा बढ़ते जाएगा, मोटापा बढ़ेगा, जब शरीर में जब कफ के लक्षण जब बढ़ेगा तो क्या होगा, पंचभूताग्नि, सप्त धात्वाग्नि और जठराग्नि, ये तेरह प्रकार के जो अग्नि है वो मंद पड़ जाएगा कफ बढ़ने से। जब ये ये तेरह अग्नि जब मंद पड़ेगा तो विविध प्रकार के जठराग्नि, भूख न लगना आदि इत्यादि सिम्टम्स आपको है ना, आपको नजर आएगा। तो ये तेरह अग्नि के जब मंद पड़ जाने से पंच वायु होते हैं दोस्तों, जहां प्राण वायु, उदान वायु, समान वायु, अपान वायु, व्यान वायु, ये सारे ये पांच वायु होते हैं। इसके बारे में मैं कभी आपको विस्तृत व्याख्यान करूंगा। तो इन पांच में से समान और अपान ये दो ऐसे वायु है जो अग्नि के साथ जुड़े हुए होते हैं हमारे शरीर में। हमारा जो समान वायु है उसका काम क्या है, जो पाचक अग्नि है, चाहे वो जठराग्नि हो, चाहे वो सप्त धात्वाग्नि हो, चाहे भूत पंचभूताग्नि हो, इन पाचक अग्नि के साथ मिल करके अन्न को पचाने का काम करता है जठराग्नि में। अब यहाँ कफ के बढ़ने से अग्नि हो गया मंद, तो यह जो समान वायु है ये इसको उत्तेजित करेगा, क्योंकि काम तो हो नहीं पा रहा है तो वायु बढ़ेगा। जब वो बढ़ेगा तो देखो अपान वायु, समान वायु के बाद दूसरा काम है अपान वायु का। अपान वायु का क्या काम है? समान वायु और यह जो सारे अग्नि मिलकर के जिन भोजन को पचाने का काम करते हैं, उन भोजन पचे हुए जो भाग है उसको अपान वायु मलमूत्र से, मलाशय से, मूत्राशय से, गर्भाशय से, विविध प्रकार के स्थानों से उन रसों को या कहूँ कि उन मल को, उन मूत्र को, लिंग से शुक्र को आदि इत्यादि, है ना, अलग अलग जगह से बाहर निकालने का काम अपान वायु का है। तो समान वायु और अपान वायु इन अग्नि के कमजोर होने से मंद पड़ जाएगा, या ये जो वायु है वो तीव्र होगा और यहाँ अग्नि हो रहा है मंद। दोस्तों जब वायु तीव्र होगा, बस यहीं से आप एलोपैथिक दवाई में जाकर के एक तरह से गर्त में डूबने का काम करते हो। दोस्तों एक चीज मैं आपको बताऊं कि जो एलोपैथिक मेडिसिन है वो इंसान के शरीर में वायु को बढ़ाने का काम करता है। हाँ जी, वायु को बढ़ाता है, चाहे कोई भी वायु हो, प्राण वायु, उदान वायु। आपने देखे होंगे अधिक एलोपैथिक दवाई खाने वालों के डाइजेस्ट सिस्टम में गड़बड़ हो जाता है, भूख या तो बहुत तीव्र लगता है, कॉन्स्टिपेशन, सुबह पेट साफ नहीं होता, तो ये सारी स्थिति वायु के बढ़ने से होती है। तो एलोपैथिक दवाई वायु को बढ़ाता है। यहाँ ऊपर आपके शरीर में नेचुरल तरीका से वायु बढ़ते हुए आ रहा है और नीचे आपने दवाई कौन सा लिया जो वायु को बढ़ाने का काम करता है। तो यहाँ पर देखो जी, प्लस हो गया जी बढ़ते वायु, तो ऊपर से भी वायु बढ़ रहा है, आपके शरीर खुद ही वायु को बढ़ा रहा है और इधर से आप बाहर से कृत्रिम तरीका से भी वायु को बढ़ा रहे हैं। अब, अब बताओ कि आपका शरीर कैसे कंट्रोल होगा, आपके diabetes कहाँ से कंट्रोल होगा। देखो आपके मधुमेह कहाँ से ठीक हो सकता था कि जो बीटा सेल में कफ के बढ़ने से जो बैड प्रोटीन के वजह से बीटा सेल जो ढका हुआ है, इस बैड प्रोटीन को पिघलाना, बीटा सेल को साफ करना ही यहाँ पर मधुमेह के असली ट्रीटमेंट है। लेकिन एलोपैथिक दवाई में इसको न करके क्या हो रहा है कि मेडिसिन ऐसे दिया जा रहा है जो कि वायु को बढ़ाने का काम करता है। अब देखो जब वायु बढ़ता है, आयुर्वेद क्या बोलता है कि वायु को कंट्रोल करने के लिए कफ को बढ़ाना चाहिए, यानी मधुरता, स्निग्धता, ये दो ऐसे चीजें हैं जो कफ को बढ़ाता है। जब वायु बढ़ता है तो शरीर में स्निग्धता बढ़ाओ, यानी घी खाओ, तेल खाओ, ऐसी चीजें खाने के लिए बताया जाता है। मधुरता जो है वो वायु को थोड़ा कंट्रोल करता है। लेकिन डॉक्टर के पास जब हम खाते जाते हैं ना एलोपैथिक दवाई लेने, तो डॉक्टर बोलते हैं कि भैया एक चुटकी, एक, एक बूंद भी आपने घी बिल्कुल भूल के भी ना खाना, कोई भी मिठाई आप कभी भूल के मत खाओ। तो जब ये दो व्यवहार आप जब करेंगे तो आपके बढ़ते वायु को रोकने के लिए कोई दूसरा साधन डॉक्टर आपको छोड़ेगा ही नहीं। तो उस वायु को आप कैसे कंट्रोल करोगे? इस कफ के बीटा सेल ने जो कफ ने जो बीटा सेल को जो ढका, उसको आप कैसे ठीक करोगे? तो आप कहीं पर भी दूर दूर तक इस एलोपैथिक मेडिसिन के माध्यम से कम से कम इस diabetes के जड़ में जाने का आप कहीं से भी आप प्रयास ही नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो अब इसका सबसे बढ़िया दवाई क्या है कि इस कफ को कंट्रोल किया जाए और उससे भी पहले इस बढ़ते वायु को कंट्रोल किया जाए। तो दोस्तों कुछ मेडिसिन है, आ, मैं आपको बता देता हूं, आप खुद इसको बना लो। हालांकि वीडियो थोड़ा लंबा होते जा रहा है, मैं आपको थोड़ा शॉर्टकट करके बताता हूं, उसको थोड़ा इशारा में मैं बताते हुए जाऊंगा, आप दूसरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से उसको आप सीख लेना जरा। सबसे पहले हमें दोस्तों वायु को बढ़ाना है, लेकिन वायु को कंट्रोल करना है, वायु के वायु दोष को कम करना है, लेकिन कम करने के बावजूद, कम करते हुए भी कफ और यह जो अग्नि है यह डिसबैलेंस में ना आए, इसे भी ध्यान देना है। तो इसके लिए सबसे बढ़िया दवाई है गुलर का पौधा। आप गूगल में सर्च कर लो कौन सा गुलर है आपके घर के आसपास में है कि नहीं। बरसात के मौसम में गुलर के पेड़ के जड़ से रस को निकालो। अब कैसे रस निकाला जाए? गुलर के पेड़ के जमीन को नीचे खोदो, वहां पर उसकी जो मोटी जो जड़ है उसको काटो, एक बोतल के अंदर उसको जड़ को बोतल के अंदर डालो, उसको ऊपर से ढक दो, अच्छी तरह से छोड़ दो। कम से कम एक दो दिन के बाद खोल जा करके खोल करके देखेंगे तो वहाँ पर आपको वो रस बोतल के अंदर भरा हुआ मिलेगा, ले करके उसको घर में रखिए। ऐसे ही सेमल के वृक्ष का जड़ का जो रस है उसे भी आप लेके आइए उसी विधि से निकाल के। तो ये आप शायद YouTube से आप देख सकते हैं कैसे वृक्ष के, आ, या तो मैं आने वाले दूसरे वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे रस को हम निकाल सकते। ये दोनों बरोबर मात्रा में इस रस को आपने एक बोतल में रखना है। रोज दिन में तीन बार आप दो दो चम्मच इस रस को ताज़ा पानी में डाल करके इसको आपने पीना है। तो ये diabetes को भी कंट्रोल करेगा और बढ़ते वायु को भी ये कंट्रोल करेगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक मधुमेहांतक चूर्ण काफ़ी बड़े बड़े वैद्यों के द्वारा सराहनीय ये दवाई है। तो ये आपकी ये कफ पित्त वायु ये तीनों को ये कंट्रोल करेगा। और विशेष करके जो पंचभूताग्नि, सप्त धात्वाग्नि, जठराग्नि, इसको हमने थोड़ा सुधारना है क्योंकि ये थोड़ा कमजोर हो रहा है। देखना जितने भी diabetes के पेशेंट हैं उनमें एक शिकायत है कि भैया भूख नहीं लगती। अगर ज़्यादा भूख लगती है लेकिन सुबह कॉन्स्टिपेशन, सुबह सही तरीके से पेट साफ नहीं होता, ये शिकायत होता है क्योंकि आपका अग्नि ऊपर से ही खराब होते जा रहा है। तो इसको बढ़ाने वाली दवाई होनी चाहिए और वायु को कंट्रोल करने वाली दवाई होनी चाहिए। तो ये विशेष करके मैंने एक फार्मूला तैयार किया है, आप जरा इसे नोट कर लेना। तो ये दवाई मैंने यहाँ पर बना करके भी तैयार करके रखा हुआ है। तो इस तरह के आपका ये दवाई तैयार होगा। इसमें चिरायता 100 ग्राम, कुटकी 40 ग्राम, आंवला शुद्ध आंवला 100 ग्राम, बहेड़ा का छाल 40 ग्राम और पीली हरड़ पीली हरड़ की छाल 40 ग्राम, बेल पत्ते का जड़ 100 ग्राम, मोथा यानी नागर मोथा 40 ग्राम, गुड़मार का जड़ मिले अच्छी बात है, नहीं तो पत्ते 100 ग्राम, जामुन की गुठली 200 ग्राम, बबूल की छाल 40 ग्राम और तालिस का पत्ता 40 ग्राम। इन सबको अलग अलग कूट करके पहले अच्छी तरह से पानी से साफ कर ले। अलग अलग कूटने के बाद अलग अलग इसको पीस लें, उसके बाद एकत्र करके पीस करके कपड़ छन पाउडर ऐसे करके इसको आप तैयार कर लो। ये हो गया जी तैयार। अब इसको आपने रोगी के प्रकृति को देख करके, अगर रोगी बेहद कमज़ोर है शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से और अन्य रूप से भी, तो उसको हल्का सा विरेचन दे देना पहले, और उसके साथ साथ उसके बाद इस ये मधुमेहंतक इस चूर्ण का आप प्रयोग कराइए तो आपको निश्चित इसका लाभ मैं सोचूंगा कुछ दिन तक कम कम से कम एक या डेढ़ महीने तक इस दवाई का आप इस्तेमाल कराएंगे तो ज़रूर आपको इससे लाभ मिलेगा, मुझे पूरा यकीन है। लेकिन इससे पहले यह जो मेडिसिन है, क्योंकि दोस्तों ये मैंने किसी रोगी को दवाई ये तैयार करके दिया था तो उसको ये काम कर रहा है। अब ये कोई कंपलसरी नहीं कि आपको भी ये दवाई काम करेगा, क्योंकि ये एक किसी विशेष प्रकृति के ऊपर देख करके उसके अनुकूल बनाने का हमने प्रयास किया है। हालांकि ये दवाई में कोई ऐसी हानिकारक चीज़ें है नहीं, कोई भी इस दवाई को तैयार कर सकता है। वैसे आप अपने प्रकृति, आपके गुण दोष आदि, आपके शरीर के बल, मल मूत्र आदियों की जो जो गुणवत्ता है उसके आधार पर अगर हम इसमें कुछ आगे पीछे कुछ माइनस प्लस करके अगर हम आपको दे सके तो ये दवाई निश्चित आपको अच्छा काम करेगा। डायबिटीज़ भी आपका कंट्रोल होगा और बिगड़ते वायु विशेष करके आपका ठीक होगा। तो दोस्तों आज मुझे दे दीजिए विदा। ये फार्मूला आपको कैसा लगा ज़रूर आप इसको बना करके प्रयोग करें, बहुत अच्छा रहेगा। मधुमेह जो है इतना बड़ा भयानक समस्या नहीं है, लेकिन एलोपैथिक के दृष्टि में आपका मधुमेह कभी ठीक नहीं होगा, ये तो पक्की बात है। तो दोस्तों आज मुझे दे दीजिए विदा। जय श्री राम।